इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Pregeb 150 Capsule एक दवा है जिसका इस्तेमाल डायबिटीज, शिंगल्स यानी कि हर्पीज जोस्टर इन्फेक्शन, रीढ़ की हड्डी की चोट या अन्य स्थितियों के कारण होने वाली तंत्रिका क्षति यानी कि न्यूरोपैथिक दर्द के कारण होने वाले दर्द से राहत देने के लिए किया जाता है। इसे फाइब्रोमाइल्जिया वाले लोगों में मांसपेशियों के व्यापक दर्द और कठोरता का इलाज करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। Pregeb 150 Capsule एंटी एपिलेप्टिक नामक दवाओं के वर्ग से संबंधित है और इसका इस्तेमाल अन्य दवाओं के साथ मिलाकर दौरों यानी कि फिट के इलाज में किया जाता है। इसके अलावा यदि अन्य दवाएं उपयुक्त नहीं हैं तो यह एंग्जाइटी डिसऑर्डर के लक्षणों के इलाज के लिए भी दिया जा सकता है। आप भोजन के साथ या उसके बिना Pregeb 150 Capsule ले सकते हैं, लेकिन अधिक फ़ायदा प्राप्त करने के लिए हर दिन एक ही समय में इस दवा को लेना महत्वपूर्ण है। सटीक Dose और इलाज का समय आपकी कंडीशन और इलाज के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगा। आपका डॉक्टर शायद इस दवा को कम खुराक पर शुरू करेगा और धीरे धीरे इसे बढ़ाएगा। दवा के असर सही तरीके दिखने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं। अपने डॉक्टर के निर्देशों का पालन करें और जब तक आपका डॉक्टर आपको इसे बंद करने की सलाह नहीं देता है तब तक इसे नियमित रूप से लेना जारी रखें। किसी खुराक को न छोड़ें, अन्यथा आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। आमतौर पर इस दवा के साइड इफ़ेक्ट हल्के होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं। सबसे सामान्य उनींदापन या चक्कर आना, मुंह सूखना, धुंधली नज़र, वजन बढ़ना, एडिमा यानी कि पूरे शरीर पर सूजन आना और एकाग्रता में कठिनाई आदि हैं। अधिकांश साइड इफ़ेक्ट गंभीर नहीं होते हैं और इनके लिए किसी भी चिकित्सकीय सहायता की आवश्यकता नहीं होती है। संभावित साइड इफ़ेक्ट और उन्हें रोकने या उनसे उबरने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आप गर्भवती हैं, स्तनपान करा रही हैं या गर्भ धारण करने की योजना बना रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए। गाड़ी चलाते समय सावधानी रखें क्योंकि इसके नींद आना, चक्कर आना और नज़र धुंधलाने जैसे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आपको इस दवा के साथ शराब पीने से बचना चाहिए क्योंकि इससे अधिक नींद आना और चक्कर आना हो सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।